So welcome to the new video. So आज हम एक पैकेज के बारे में बात करने वाले हैं which is connectivity plus. Like connectivity plus, जैसे हमें अपने ऐप के अंदर, चाहे वो android का है चाहे वो iOS का है, हम बात करें Flutter की जो कि हाइब्रिड ऐप है, ठीक है। तो उसके अंदर अगर हमें देखना है कि हम कैसे इंटरनेट की connectivity एक्सेस कर सकते हैं, कि इंटरनेट अभी कनेक्टेड है या नहीं है, या वाईफाई से है या मोबाइल डेटा से है, एंड उसको कंटिन्यूसली चेक भी कैसे कर सकते हैं। बिकॉज कभी-कभी क्या होता है कि हम कोई चीज़ या फिर कोई भी एक्टिविटी कर रहे हैं या सब्सक्रिप्शन कोई भी, यू कैन से कोई एग्जांपल मैं अगर आपको दूं कि जैसे हम कोई एक्टिविटी या आप कह सकते हो कि कोई भी एपीआई कॉलिंग कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है, एंड वहाँ पे हमें पता है कि रिजल्ट नहीं आएगा, तो या तो हम नो Internet Connectivity एल्स में दिखा सकते हैं टर्मिनेशन पे, या फिर हम एक्सेस करके भी वहीं पे उसको स्टॉप कर सकते हैं विदाउट कॉल करने से पहले, राइट। तो चलिए उसको देखते हैं कैसे करते हैं। तो मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ। ये रहा मेरा सिमुलेटर, एंड यहाँ पे मैंने एक सिंपल एक स्कैन फोल्ड में एक हेडर बना दिया, टाइटल, एंड एक बटन बना दिया है, एंड यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स है। तो मैं क्लिक करता हूँ चेक स्टेटस, तो ये मेरा सिमुलेटर है जो वाईफाई से कनेक्टेड है, तो इसलिए यहाँ पे मुझे कनेक्टेड टू वाईफाई दिख रहा है। एंड अगर मैं यहाँ पे अपना वाईफाई ऑफ कर देता हूँ एंड फिर इस पर क्लिक करता हूँ, ये अभी भी ओके, यहाँ का वाईफाई इंस्टॉल जब बंद होगा तभी ये काम करेगा, सो ऑफ कोर्स। एंड यहाँ का वाईफाई ये सिमुलेटर इसका बंद होता नहीं है, तो आप android में अपने रियल टाइम डिवाइस में चेक कर सकते हैं इसको। तो चलिए बनाते हैं कैसे इसको यूज़ करना है। So as as you know, सबसे पहले हमें जाना है फाइल के अंदर, न्यू के अंदर, एंड यहाँ पे हमें क्रिएट करेंगे new Flutter project. Okay, and Flutter project के अंदर आपको यहाँ पे नेक्स्ट करना है, एंड यहाँ पे आपको टाइटल वगैरह सब डाल के अपना जावा चूज़ कर लेनी है और स्विफ्ट चूज़ कर लेनी है, एंड इसको फिनिश कर देना है। ओके, तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर रखा है। एंड उसके बाद हम चलते हैं यहाँ पे public sorry pub specific dot Y M L के अंदर, एंड यहाँ पे आपको ये पैकेज कॉपी करना है। यहाँ पे आप सिंपल कॉपी कर लीजिए एंड इसको आपको पेस्ट करना है आपके डिपेंडेंसी सेक्शन के नीचे, जैसे कि मैंने यहाँ पे इसको पेस्ट कर रखा है। एंड उसके बाद pub get and pub update. Okay, तो चलते हैं चलते हैं मेन डॉट डाट के अंदर। यहाँ मैं आपको कॉन्फ़िगरेशन बताऊँ क्या किया है मैंने सिंपल। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक स्ट्रिंग डिफाइन करनी है, global string. Okay, connection string यहाँ पे मैंने सिंपल एक टेक्स्ट डिफाइन कर दिया। ओके, एंड उसके बाद यहाँ पे ये स्कैन फोल्ड के अंदर ये मैंने टाइटल दिया connectivity_plus का, एंड यहाँ पे एक बटन बनाया है एलिवेटेड बटन, इसके ऑन प्लेस पे मैंने चेक स्टेटस का फंक्शन बनाया है जो कि एक असिंक्रोनस फंक्शन है। एंड यहाँ पे सबसे पहले एक वेरिएबल डिफाइन है connectivity रिजल्ट का, एंड यहाँ पे अवेट करके आपको connectivity का क्लास कॉल करनी है, एंड उसके अंदर से एक मेथड कॉल करना है चेक connectivity. ओके, आप इसको रीड भी कर सकते हैं कमांड और कंट्रोल क्लिक करके। एंड यहाँ पे आपको सम इफ एल्स लगाना है, एंड इसमें connectivity result equal to equal to, ये जो आपका connectivity का आपने रिजल्ट दिया है, एंड अगर ये मोबाइल डेटा से कनेक्टेड है तो ये आपको प्रिंट कर देगा connected to a mobile. And यहाँ पे मैंने सेट स्टेट कर दिया स्ट्रिंग को चेंज करने के लिए, स्ट्रिंग के मैसेज को चेंज करने के लिए connected to a mobile network. And else if में यहाँ पे मैंने चला दिया वाईफाई, अगर ये वाईफाई से कनेक्टेड होगा तो यहाँ पे मुझे प्रिंट कर देगा कनेक्शन। एंड यहाँ पे आप इसमें एल्स में नो इंटरनेट कनेक्शन को भी प्रिंट करा सकते हैं, no internet connection. Okay, and इसको हम प्रिंट में भी डाल देंगे एज सिंपल। ओके, तो आप इसको रियल टाइम डिवाइस में चेक कीजिएगा अपने ऑन ऑफ करके, देन आपको एक्यूरेट रिजल्ट मिलेगा। एंड इसके अलावा भी अगर आपको ये चीज़ जैसे एक्चुअली क्या है, ये तो एक बटन क्लिक के ऊपर है, जैसे मैं आपको रन करा के दिखाऊं दोबारा, ये मैंने हॉट रिलोड कर दिया इसको, ठीक है। तो यहाँ पे मैसेज एज इट इज़ आ रहा होगा, मैं इसको दोबारा रीस्टार्ट करता हूँ एंड चेक स्टेटस। अब आ रहा है नो इंटरनेट कनेक्शन, क्योंकि यहाँ पे मैंने इसको बंद कर दिया था, ठीक है। ओके, सो अब मैंने कनेक्ट कर दिया इसको एंड आप देख सकते हैं कनेक्टेड हुआ वाईफाई नेटवर्क, राइट। सो इसके अलावा भी अगर आपको कंटिन्यूस आपका नेटवर्क चेक करना है तो यहाँ पे आपको एक स्ट्रीम डिफाइन करनी पड़ेगी जो है स्ट्रीम सब्सक्रिप्शन। ओके, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ पहले। यहाँ या तो आप यहाँ पढ़ सकते हैं या मैं आपको इसकी डॉक्यूमेंटेशन में ले सकता हूँ, ये यूआरएल में मेंशन कर दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं द सब्सक्रिप्शन प्रोवाइड्स इवेंट, सॉरी बहुत ही ख़राब है इंग्लिश, तो the subscriptions provides events to the listener and holds the callback use to handle the events. Like कोई भी इवेंट आपके ऐप के अंदर अगर होता है तो ये इसको एक कॉल बैक मेथड के अंदर यूज़ करके आपको उसका आउटपुट रिटर्न कर देगा कि आपका जैसे कोई भी इंटरनेट कनेक्शन ऑन ऑफ या स्विच ऑन ऑफ या वॉल्यूम, कोई भी आप इससे कंटिन्यूसली इस मेथड से आप आपके कंट्रोल्स का एक्सेस ले सकते हैं। ओके, सो यहाँ मैंने इसको लेट डिफाइन करके स्ट्रीम सब्सक्रिप्शन ले लिया है एंड इन स्टेट के अंदर मैंने ये मेथड डिफाइन कर दिया है कि कनेक्टिविटी में अगर कोई भी चेंजेस आते हैं तो ये उसको लिसन करता है एंड प्रिंट कर देता है आपके रिजल्ट को। ओके, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे न्यू कनेक्टिविटी स्टेटस ये आ रहा है एंड आप इसको रियल डिवाइस में टेस्ट करेंगे तो आपको ज़्यादा बेटर मिलेगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे connectivity result dot none and dot wifi. आप इसको एल्स में लगाने की बजाय डॉट नन के अंदर भी लगा सकते हैं, बट एल्स इज़ ओके, ठीक है, बिकॉज अगर कोई कनेक्शन ही नहीं है तो फिर एल्स। ओके, सो, um, अगर आपको इसमें यूज़ करने में कोई भी इशू आए तो फिर आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। एंड अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर आपको Flutter के बारे में किसी भी पैकेज के बारे में चाहिए तो please comment below. Okay, so like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।